नमस्कार, आप सभी का स्वागत है CG Jobs News पर। दोस्तों, आज की वीडियो के माध्यम से मैं आपको छत्तीसगढ़ में भर्तियों के लिए जारी किए गए आज के कुछ नए नए विज्ञापनों की जानकारी एक एक करके देने वाले हैं। शुरुआत में सबसे पहले आपको राजीव गांधी शिक्षा मिशन कोरिया बैकुंठपुर छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में जारी किए गए इस विज्ञापन की जानकारी सबसे पहले दे रहे हैं। यहाँ पर राजीव गांधी शिक्षा मिशन के अंतर्गत में हेल्पर, आया, अटेंडेंट, स्पीच थेरेपिस्ट और फिजियोथेरेपिस्ट के विभिन्न पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसके लिए इच्छुक योग्यताधारी अभ्यर्थियों से यहाँ पर आवेदन पत्र जो है आमंत्रित किया गया है। यहाँ पर हेल्पर, आया और अटेंडेंट के कुल पाँच पदों पर भर्तियाँ की जाएंगी। इसमें चयनित अभ्यर्थियों को छः हज़ार रुपये प्रत्येक माह सैलरी जो है दी जाएगी। फिजियोथेरेपिस्ट के एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को बीस हज़ार रुपये प्रत्येक माह सैलरी दी जाएगी। स्पीच थेरेपिस्ट के भी एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को बीस हज़ार रुपये प्रत्येक माह सैलरी दी जाएगी। यहाँ पर हेल्पर, आया और अटेंडेंट के पद पर आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों की शैक्षणिक योग्यता किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड या संस्थान से हाई स्कूल दसवीं उत्तीर्ण रखी गई है। साथ ही साथ स्थानीय बोली भाषा का ज्ञान होना जरूरी है। जिला कोरिया छत्तीसगढ़ के निवासियों को यहाँ पर जो है प्राथमिकता दी जाएगी। यहाँ पर फिजियोथेरेपिस्ट के पद पर भी भर्ती के लिए विज्ञापन जारी हुआ है, जिसके लिए आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों की शैक्षणिक योग्यता किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से bachelor of physiotherapy degree course होना जरूरी है। साथ ही साथ छत्तीसगढ़ फिजियोथेरेपी परिषद में जीवित पंजीयन होना अनिवार्य है। छत्तीसगढ़ राज्य के निवासियों को या फिर जिला कोरिया के निवासियों को चयन में प्राथमिकता जो है दी जाएगी। स्पीच थेरेपिस्ट पद के भी आवेदन करने के लिए किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से अभ्यर्थियों को bachelor of audiology and speech language pathology B A S L P degree course होना जरूरी है। भारतीय पुनर्वास परिषद आर सी आई में जीवित पंजीयन होना जरूरी है। छत्तीसगढ़ राज्य के निवासी या फिर जिला कोरिया के निवासियों को चयन में यहाँ पर प्राथमिकता जो है दी जाएगी। इच्छुक अभ्यर्थी जो निर्धारित योग्यताएं रखते हैं वे अपना आवेदन पत्र जिला परियोजना कार्यालय समग्र शिक्षा अभियान कोरिया बैकुंठपुर छत्तीसगढ़ के पते पर अपना आवेदन पत्र 20 मार्च 2021 तक शाम 4 बजे तक पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से अपना आवेदन पत्र विभाग को भेज पाएंगे। इस भर्ती के संबंध में विस्तृत जानकारी और आवेदन पत्र का प्रारूप आपको इस विज्ञापन से प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों, आज की भर्ती के लिए अगले विज्ञापन मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला नारायणपुर छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में जारी की गई है। यहाँ पर विभिन्न अठहत्तर पदों पर बम्पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसके लिए इच्छुक अभ्यर्थियों से 15 मार्च 2021 शाम 5 बजे तक पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से आवेदन पत्र विभाग द्वारा आमंत्रित किया गया है। यहाँ पर साइकेट्रिक नर्स के एक पद पर भर्ती की जाएगी। इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये चयनित अभ्यर्थी को वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए एमएससी साइकेट्रिक नर्सिंग या फिर बीएससी नर्सिंग के साथ डिप्लोमा इन साइकेट्रिक नर्सिंग का डिप्लोमा जो है यहाँ पर मांगा गया है। स्टाफ नर्स के एक पद पर भर्ती की जाएगी। तीस हज़ार रुपये चयनित अभ्यर्थी को वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए इसके लिए अभ्यर्थियों के पास बीएससी नर्सिंग या फिर एमएससी नर्सिंग होना जरूरी है। मेडिकल आयुष आरबीएस के मेल के दो पदों पर और फीमेल के दो पदों पर भर्तियां यहाँ पर की जाएंगी, जिनके लिए शैक्षणिक योग्यता बीएचएमएस या फिर बीएएमएस या फिर बीयूएमएस या फिर बीडीएस डिग्री अभ्यर्थियों के पास होना जरूरी है। साथ ही साथ उनका रजिस्ट्रेशन भी होना जरूरी है। प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर के एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को बाईस हज़ार तीन सौ रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए एमबीए या फिर पीजी डिप्लोमा मैनेजमेंट में होना जरूरी है।
सुपरवाइजर के एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें अठारह हज़ार रुपये सैलरी अभ्यर्थियों को दी जाएगी, चयनित अभ्यर्थियों को। इसके लिए स्नातक होना जरूरी है या फिर बारहवीं होना जरूरी है और एमपीडब्ल्यू या फिर हेल्थ वर्कर के रूप में कार्य करने का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। फिजियोथेरेपिस्ट के एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को अठारह हज़ार की सैलरी दी जाएगी, जिसके लिए बैचलर डिग्री इन फिजियोथेरेपी रखी गई है। फार्मासिस्ट आरबीएसके में एक पद पर भर्ती होगी, जिसमें सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये चयनित अभ्यर्थियों को सैलरी दी जाएगी। इसके लिए डिग्री डिप्लोमा इन फार्मेसी पचास प्रतिशत अंक के साथ में होना जरूरी है। कम्युनिटी नर्स की एक पद पर भर्ती की जाएगी, सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये चयनित अभ्यर्थी को वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए बीएससी नर्सिंग के साथ में अभ्यर्थियों को अस्पताल में कार्य करने का अनुभव होना जरूरी है। यहाँ पर स्टाफ नर्स एनएचएम तेईस पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये की सैलरी। स्टाफ नर्स एनआरसी के लिए चार पदों पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को सोलह हज़ार की सैलरी। और स्टाफ नर्स एनबीएसयू के तीन पदों पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को सोलह हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। इन तीनों पदों पर भर्तियों के लिए शैक्षणिक योग्यता बीएससी नर्सिंग या फिर जीएनएम कोर्स होना जरूरी है और छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में जीवित पंजीयन भी होना जरूरी है। इंस्ट्रक्टर के एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को पंद्रह हज़ार की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए diploma in training young deaf and hearing handicap आपके पास होना जरूरी है। ऑडियोमेट्रिक असिस्टेंट के भी एक पद पर भर्ती की जाएगी, चयनित अभ्यर्थी को पंद्रह हज़ार की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए एक वर्षीय डिप्लोमा ऑडियोलॉजी में आपके पास होना जरूरी है। ऑप्टोमेट्रिक असिस्टेंट के एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को पंद्रह हज़ार की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए आपको टेन प्लस टू पद्धति में बारहवीं पास होना जरूरी है। ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट में दो वर्षीय प्रशिक्षण और अनुभव होना जरूरी है। ओटी टेक्नीशियन के एक पद पर भर्ती की जाएगी, चयनित अभ्यर्थी को चौदह हज़ार की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए आपको बारहवीं पास होना जरूरी है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के साथ में, और ओटी टेक्नीशियन पैरामेडिकल कोर्स आपके पास होना जरूरी है। L T R B S के L T blood bank, L T block level के कुल छः पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिनमें चयनित अभ्यर्थियों को चौदह हज़ार रुपये की सैलरी प्रत्येक पदों के लिए जो है दी जाएंगी। इनके लिए शैक्षणिक योग्यता आपको डी एम एल टी या फिर B M L T paramedical course होना जरूरी है। साथ ही साथ पैरामेडिकल काउंसिल में जीवित पंजीयन होना जरूरी है। हाउसकीपिंग स्टाफ के आठ पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को दस हज़ार की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए केवल दसवीं पास योग्यता जो है रखी गई है। सिक्योरिटी पर्सनल के चार पद पर भर्ती की जाएगी, चयनित अभ्यर्थियों को दस हज़ार की सैलरी यहाँ पर दी जाएगी। इसके लिए आठवीं पास मान्यता प्राप्त संस्थान से होना जरूरी है और सिक्योरिटी गार्ड का प्रमाण पत्र आपके पास होना जरूरी है। कुक एनआरसी के लिए एक पद पर भर्ती की जाएगी, आठ हज़ार आठ सौ रुपये की सैलरी चयनित अभ्यर्थियों को दी जाएगी। इसके लिए आठवीं पास केवल रखा गया है। वार्ड आया एस एन सी यू के कुल छः पदों पर भर्तियां जो हैं की जाएंगी, जिनमें चयनित अभ्यर्थियों को आठ हज़ार आठ सौ रुपये की सैलरी दी जाएगी और ये केवल महिलाओं के लिए है, जिसमें शैक्षणिक योग्यता केवल आठवीं पास रखी गई है। क्लीनर के तीन पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिनमें चयनित अभ्यर्थियों को आठ हज़ार आठ सौ की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए भी केवल आठवीं पास योग्यता जो है रखी गई है। ऑप्टोमेट्रिस्ट असिस्टेंट बैकलॉग में एक पद पर भर्ती हो रही है, जिनमें चयनित अभ्यर्थियों को पंद्रह हज़ार की सैलरी दी जा रही है और इसके लिए शैक्षणिक योग्यता टेन प्लस टू पद्धति में बारहवीं पास होना जरूरी है और ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट का दो वर्षीय डिप्लोमा आपके पास होना जरूरी है। तो दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पर नारायणपुर स्वास्थ्य विभाग में अठहत्तर पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जो है जारी किया गया है।
जिसकी विस्तृत जानकारी आपको इस विज्ञापन से प्राप्त हो जाएगी। साथ ही साथ आवेदन पत्र का प्रारूप और चयन प्रक्रिया किस प्रकार से होगी, समस्त जानकारियाँ आपको इस पीडीएफ से प्राप्त हो जाएंगी। दोस्तों आज की भर्ती के लिए अगला विज्ञापन राजमोहिनी देवी कृषि महाविद्यालय अनुसंधान केंद्र अंबिकापुर जिला सरगुजा छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में जारी की गई है। यहाँ पर तकनीकी सहायक के रिक्त एक पद पर संविदा भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसके लिए इच्छुक अभ्यर्थी जो इन पदों के लिए अपनी योग्यताएं रखते हैं अपना आवेदन पत्र 15 मार्च 2021 शाम 5 बजे तक पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से विभाग को भेज पाएंगे। यहाँ पर तकनीकी सहायक के कुल एक पद पर भर्ती की जा रही है, जिसमें अभ्यर्थियों को सत्ताईस हज़ार सात सौ चालीस रुपये प्रत्येक माह सैलरी दी जाएगी। आवेदन करने की अंतिम तिथि 15 मार्च 2021 रखी गई है। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कृषि, अनुवांशिकी या पादप प्रजनन में न्यूनतम द्वितीय श्रेणी में आपको स्नातकोत्तर की उपाधि होनी जरूरी है। यहाँ पर चयन के संबंध में विस्तृत जानकारी, आवेदन पत्र का प्रारूप और अन्य समस्त जानकारियाँ आपको इस विज्ञापन से प्राप्त हो जाएंगी। दोस्तों आज की भर्ती के लिए अगला विज्ञापन शासकीय पंडित जवाहरलाल नेहरू कला एवं विज्ञान स्नातकोत्तर महाविद्यालय बेमेतरा जिला बेमेतरा छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में जारी किया गया है। यहाँ पर अतिथि व्याख्याताओं की भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी हुआ है, जिसमें इच्छुक अभ्यर्थी जो इन पदों के लिए अपनी योग्यताएं रखते हैं अपना आवेदन पत्र 11 मार्च 2021 तक पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से अपना आवेदन पत्र विभाग को भेज पाएंगे। प्राप्त जानकारी के अनुसार यहाँ पर अतिथि व्याख्याताओं की अस्थायी रूप से नियुक्ति की जाएगी, जिसमें भूगोल के लिए एक पद पर, अर्थशास्त्र के एक पद पर, वाणिज्य विषय के एक पद पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी हुआ है। इन पदों पर आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों की शैक्षणिक योग्यता विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा निर्धारित मापदंडों के आधार पर उनका चयन जो है किया जाएगा। चयन होने के पश्चात उन्हें दो सौ रुपये प्रत्येक कालखंड के हिसाब से मासिक अधिकतम बीस हज़ार आठ सौ रुपये मानदेय का भुगतान प्रत्येक माह किया जाएगा। इच्छुक अभ्यर्थी 11 मार्च 2021 तक पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से अपना आवेदन पत्र विभाग को भेज पाएंगे। भर्ती के संबंध में विस्तृत जानकारी आपने शासकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय बेमेतरा से प्राप्त हो जाएगी। दोस्तों आपको इस वीडियो के माध्यम से बताए गए सभी भर्तियों की जानकारियों के लिए इनके पीडीएफ डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में प्राप्त हो जाएगा, जहां से आप बारी बारी से उन्हें डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अन्य रोजगार समाचार और ढेर सारी जानकारियों के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।